आज हम बना रहे हैं सुईट कॉन की सब्जी जो की बहुत ही जल्दी बनकर तयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी सुईट कॉन की स्वीट कॉन की सबजी के लिए मैंने यहाँ पर लिये बॉयल स्वीट कॉन इसे मैंने पानी में थोड़ी दर के लिए बॉयल कर लिया और इसे थोड़ा सा गला लिया साथ ही में मैंने यहाँ पर लिये बारी कटी भी प्याज और बारी कटे भी टामाटर साथ ही में एक लिए हरी मिर्च, बारी कटी भी सबची के लिए यहां मैंने कड़ाई को गरम करने रख दिया है और उसमें दो चमच ऑईल गरम करा है ऑईल के साथ मैं यहां डाल रहे हूँ एक चमच बटर बटर से इसका टेस्ट और बढ़ जाता है तेल और बटर को गरम करने के बाद मैं इसमें डाल रहे हूं दाल चीनी तेज पता, दो छोटी इलाइची, दो लॉंग और थोड़ा सा जीरा इन सबी मसालों को हलका सा तड़कने के बाद में हम इसमें डाल रहे हैं बारिक का टीवी प्यास इसे भी हम हलका सा फ्राई करेंगे इसे बहुत जादा हमें नहीं फ्राई करना है बस इसका हलका सा कलर चेंज करना है जब तक हमारी प्यास फ्राई होती है जब तक हम इसके लिए निकाल लेते हैं मसाले यहां मैं ले रहे हूँ चोथाई चम्मच हल्दी पाउडर आदी चम्मच नमक डेर चम्मच लाल मिर्च पाउडर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च लिया है दो चम्मच धनिया पाउडर नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉडिंग कम जादा कर सकते हैं इसमें हई हम अपर भू चुकी है meilleur हम डाल लेते हैं मोय हाद मिर्च आपchos और पशनल है अगर पसंद करते हैं तो डाल लें इसा चाहरी मिर्च का फ्लिवर बहुत बढ़िया लगता है मैं इसे क्हारी मिर्च व में यहां डाल लेते हैं लसन और अद्रक का पेस्ट लसन और अद्रक डाल कर भी हम इसे दो मिनट के लिए भून लेते हैं इसे बहुत ज़्यादा इसे भी नहीं भूनना हमें बस इसका कच्छा पन निकलना चाहिए लस्टन और अद्रफ को भूनने के बाद में हम इसमें डाल लेते हैं अपने मसाले मसालों को हम अच्छे से इसमें भून लेंगे दो मिनट मसाले भूंगते वक्त हम अपनी गैस की फ्लेम को लो रखेंगे मसाले इसमें जलने नीची ये लगातार चलाते रहेंगे इसे इसे भी दो मिट भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे कटे वे टमाटर यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज के टमाटरों को कटके रखा है और तो मीडियम साइस की प्यास का यूज किया है यहां पर मैंने यहां मैं डाल लूँ थोड़ा सा पानी जिससे हमारे टमाटर जल्दी गल जाएं पानी डालकर इसे लो फिलेम पर थोड़ी सी देर के लिए कवर कर देते हैं ताकि हमारे टमाटर अच्छी से गल पाएं देखिए टमाटर हमारे मैशी हो चुके हैं हमारा मसाला काफी कुछ बन चुका है यह देखिए कितना बढ़िया कलार आया है सबजी का यहां मैं डाल रही हूँ आदी चमच गरम मसाला गरम मसाला आप अपने टेस्ट का कोडिंग कम जदा कर सकते हैं इसी के साथ मैं यहां डाल रही हूँ भूनीवी कस्तूरी में थी कस्तूरी में थी और गरम मसाले को अच्छे से इसमें मिला लेते हैं और मिलाने के बाद में हमने जो अपने स्वीट काउन बॉयल करके रखे थे वह इसमें मिला देते हैं स्वीट काउन को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे मिक्स करने के बाद में हम इसमें थोड़ा सा पाने मिलाकर लो फ्लेम पर इसे पांच मिनट के लिए कबर करके छोड़ देते हैं ताकि हमारे स्वीट करन और मसाले अच्छे से मिल पाएं सबजी को खोल कर देख लेते हैं हमें सबजी कैसी बनी है यह देखिए कितनी बढ़िया सबजी बनकर तयार हुई है इसका कलर भी इतना बढ़िया आ रहा है और खुश्बू तो बहुत ही बढ़िया आ रही है सबजी बनकर हमारी तयार है बस इसमें थोड़ा सा हमें डालना है थोड़ा सा बटर ऑप्शनल है मैं यहां पर चोथाई चमच बटर डाल रहे हूँ यह ऑप्शनल है अगर आप चाहें तो डालें वणना ना डालें इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है उपर से डालने के बाद में साथ ही में मैं यहां डाल रहे हूँ जो घर की क्रीम है जो हमने मलाई जमती है उसको थोड़ा सा फैट कर वो इसमें डाल रहे हूँ इससे ग्रेवी का कलर भी बहुत बढ़िया हो जाता है और यह क्रीमी फॉर्म आ जाता है और बहुत टेस्टी लगती है इस सबजी के आगे आपको होटल और रेस्टोरेंट की सबजी भी फीकी लगेगी यह मेरी गारंटी यह बहुत ही बढ़िया टेस्टी सबजी बनकर तयार होती है आप भी इस सबजी को जरू ट्राई करें यह बहुत ही बढ़िया बनती है फाइनली अब इसमें हम डाल लेते हैं कटावा हरा धनिया और इसे करते हैं अब प्लेटिंग आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीस कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएं ताकि मुझे ये पता चलता रहे कि आपको रेसिपी पसंद आई या नहीं या रेसिपी में क्या कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं मुझे और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब करें लाइक शेयर जरूर करें ताकि मुझे मोटिविशन मिलता रहे और मैं इसी तरह की रेसिपी आपके लिए लाती रहूँ